हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ के हिंदी प्लेटफॉर्म पे। मेरा नाम है अभिनव कुमार बोहरे भाई और मैं आपके समक्ष लेकर प्रस्तुत हूं एक इंपॉर्टेंट डिस्कशन, एक ऐसी चर्चा, एक ऐसा टॉपिक जो अक्सर आईएएस एस्पिरेंट के दिमाग में क्लिक करता है कि भाई वो सब्जेक्ट, वो टॉपिक्स जिन पर UPSC प्रीवियस ईयर्स में लगातार प्रश्न पूछ रहा है, उन टॉपिक को किस प्रकार से आईएएस एग्जाम के लिए तैयार करा जाए। अब I think मुझे आपको जो है वो ज़्यादा इस बात को क्लियर करने की आवश्यकता नहीं है या समझाने की ज़रूरत नहीं है कि बीते वर्षों में UPSC ने geography और Environment को किस वेटेज में जो है वो यूज करा है, किस अनुपात में इसका उपयोग करा है, खासकर प्रारंभिक परीक्षा में अर्थात प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन में। I think अगर आप सीरियसली तैयारी कर रहे हैं और थोड़ी भी एग्जाम के बारे में समझ रखते हैं या थोड़ा भी एग्जाम के बारे में रिसर्च एंड एनालिसिस करते हैं तो आपको इस बारे में विशेष तौर पर पता होगा भाई कि बीते वर्षों में UPSC ने लगभग 30 से 35 प्रश्न पूछे हैं कलेक्टिवली geography और Environment से। यहां मैं एक बात आप लोगों को क्लियर करूं, याद रखिए इन दोनों ही सब्जेक्ट को एक दूसरे से अलग ना समझें। मतलब कभी भी आप ये ना माने कि ये दोनों ही विषय जो है वो अलग-अलग सब्जेक्ट हैं, ये बेसिकली एक ही पार्ट है, एक ही आप कह लीजिए सिक्के के दो पहलू हैं, एक ही कॉइन के दो साइड्स हैं। एक स्टूडेंट जिसका geography स्ट्रांग होगा बाय डिफॉल्ट उसका Environment स्ट्रांग होगा। जिस स्टूडेंट का geography स्ट्रांग है उसका Environment इसलिए भी स्ट्रांग होता है क्योंकि एक जो है वो सम्मिलित हिस्सा है, एक समग्र भाग है। मैं आगे चर्चा को बढ़ाऊं और आपको ये बताऊं कि क्या वो स्ट्रेटेजी है, क्या वो तरीका है जिससे आप इस सब्जेक्ट को रॉक सॉलिड बना सकते हैं, इस सब्जेक्ट को बहुत बेहतर बना सकते हैं। इसका तरीका क्या है, मैं इसके बारे में आपसे चर्चा करूं उसके पहले ये याद रखिए कि StudyIQ के जो P2I batches हैं इनमें क्लासेस स्टार्ट होने वाली हैं। अगर आपने अब तक एनरोल नहीं करा है तो याद रखिए 28 जुलाई, माफ कीजिएगा 18 जुलाई से बेसिकली इसमें क्लासेस स्टार्ट होंगे। और एक बात और याद रखेंगे कि ये जो बैचेस हैं ये प्रतिज्ञा बैचेस हैं, स्पेशल बैचेस हैं, ये लिमिटेड इसमें सीट्स अवेलेबल हैं, ये बैचेस फ्री हैं। अर्थात ये जो कॉस्ट आपको दिख रहा है इस पर फोकस ना करें, ये बैच एब्सोल्युटली फ्री है, लेकिन केवल उन स्टूडेंट्स के लिए जो सीरियसली आईएएस की तैयारी कर रहे हैं। अगर आप सीरियसली तैयारी कर रहे हैं और इन बैचेस का पार्ट बनते हैं तो मैं आपको ये बात दावे से कहता हूं कि I think आप आसानी से अंदाजा लगा पाएंगे कि एसआईपी का प्रोग्राम इसमें फ्री ऑफ कॉस्ट इंक्लूडेड होता है, पूरा सिलेबस थ्री आर की डेली लाइव क्लास से कवर होगा और इन सारी ही सुविधाओं के द्वारा एटलीस्ट आप इतने कैपेबल हो जाते हैं कि आप आसानी से सिविल सर्विसेज की प्रारंभिक परीक्षा तो क्वालिफाई करें ही।
ये आपके एक सीरियस एस्पिरेंट होने का, एक डिजर्विंग कैंडिडेट होने का साइन होगा कि एटलीस्ट आपका प्री क्वालिफाई होता है। और यहां पर ध्यान दीजिएगा कि जिस भी अभ्यर्थी का प्री क्वालिफाई होगा, StudyIQ उन सारे अभ्यर्थियों की पूरी फी रिफंड कर देगा। और इतना ही नहीं, यानी कि आपने जो भी सुविधाएं या जो भी क्लासेस ली उसकी सारी ही जो, जो फी है आपकी वो रिफंड कर दी जाएगी। लेकिन ध्यान दीजिए कि प्री क्वालिफाई होने के बाद StudyIQ आपको अपने प्रेमाइसेस में दिल्ली में बुलाएगा और दिल्ली में बुलाकर फिर आगे जो भी आपको तैयारी करनी है, अर्थात आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस हो या वन टू वन मेंटरशिप की आपको आवश्यकता हो, ये सब कुछ StudyIQ अपने प्रीमाइसेस में दिल्ली में बुलाकर आपको प्रोवाइड करेगा और इसके लिए कोई भी चार्जेस आपको नहीं देने हैं, यानी कि नेट आपका जीरो इन्वेस्टमेंट होगा। और यहां ध्यान दीजिए, केवल आपको इतना करना है कि इन बैचेस को एनरोल करना है। एनरोल करने के बाद आपको मेहनत करते हुए पढ़ाई करनी है और अपनी ये फी हमसे वापस ले लेनी है। ये StudyIQ की प्रतिज्ञा बैचेस हैं और इसका भी ध्यान रखिएगा कि ये बैचेस में लिमिटेड सीट्स अवेलेबल हैं, अर्थात ये केवल और केवल कुछ लिमिटेड स्टूडेंट्स के लिए होगा। तो बिल्कुल भी वेट ना करें, जल्दी से जल्दी एनरोल करें। और मैं अपनी चर्चा पर वापस आता हूं और साथ में इन बैचेस के बारे में कुछ चीजें आगे भी आपसे डिस्कस करूंगा। भाई आइए सबसे पहले समझिए कि geography और Environment के प्रश्नों जो ज्यादा पूछे जा रहे हैं उनमें ट्रेंड क्या है, या फिर आप कह लीजिए उसका तरीका क्या चल रहा है अभी UPSC के पैटर्न में। तो देखिए, पहली चीज तो मैं आपको एक बात क्लियर करता हूं भाई, जब भी आप Environment कहते हैं तो मैं इस बात से बहुत श्योर हूं कि आप में से ज्यादातर अभ्यर्थी ये नहीं जानते होंगे कि एग्जैक्टली Environment है क्या UPSC का। तो याद रखिए, UPSC के Environment के लिए जब मैं आपसे कहूं तो आपके दिमाग में आने चाहिए तीन सब्जेक्ट। मैं हमेशा इस बात को रिपीट करता हूं कि सब्जेक्ट है बायोलॉजी, ये सब्जेक्ट है क्लाइमेटोलॉजी, और ये जो सब्जेक्ट है यहां आपको दिखाई देगा फिर पर्यावरण, या मैं कहूं Environment. अर्थात जो UPSC का ट्रेंड है या UPSC का तरीका है वो ये है कि वो आपसे इन तीनों का कॉमन पोर्शन पूछा करता है। ये UPSC का एक्चुअल Environment है, ये UPSC का पर्यावरण है। अर्थात जब भी आपसे पर्यावरण के प्रश्न पूछे जाएंगे तो वो कहीं ना कहीं बायोलॉजी भी उसमें दिखाई देगा आपको, कहीं ना कहीं उसमें जो है वो क्लाइमेटोलॉजी दिखेगा और फिर उसमें पर्यावरण का डायमेंशन दिखेगा। मैं इसका बहुत सामान्य सा एक आपको उदाहरण देता हूं। UPSC आज अगर आपसे प्रश्न करता है कि भाई बताएं हिमालय में क्या कारण है कि जैव विविधता का एक हॉटस्पॉट है, तो इसका आंसर या इसके स्टेटमेंट्स वो बायोलॉजी से भी निकालेगा कि भाई इस स्थान पर जो स्पीशीज पाई जाती हैं उनके प्रजनन का एक एक विशेष समय अंतराल होता है जो अन्य स्थान के जीवों से भिन्न है। इसी प्रकार से यहाँ का क्लाइमेट ये बताता है कि भाई हमारा जो पूर्वोत्तर हिमालय है यहाँ पर आपको औसत वार्षिक वर्षा अर्थात एवरेज एनुअल रेनफॉल हायर मिलता है as compare to remaining part of India, as compare to Bharat के अदर क्षेत्र। इसी तरीके से यहाँ का पर्यावरण ये कहता है कि यहाँ पर चार अलग अलग प्रकार के पारिस्थितिक तंत्र पाए जाते हैं। अब देखिए यहां जो मैंने प्रश्न अभी कोट करा रैंडमली, आप ये पाएंगे कि इस प्रकार के प्रश्न UPSC अक्सर कोट करता है, इस प्रकार के प्रश्न अक्सर UPSC पूछा करता है। अर्थात अगर आपको इस सब्जेक्ट को तैयार करना है तो आपको इन चीजों को तैयार करना पड़ेगा। अब यहां पर्यावरण जो पूछा जाता है वह भी geography से बिलोंग करता है और इसका एक बड़ा पोर्शन क्लाइमेटोलॉजी के रूप में तो बिलोंग करता ही है। अब इसे तैयार किस प्रकार करना है, तो देखिए मैं इस बात को आपको शॉर्ट ही से कहता हूं कि UPSC जो पर्यावरण से प्रश्न पूछती है ये खासा कठिन स्तर के होते हैं, मतलब ये टफ लेवल के प्रश्न होते हैं और इन प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए आपको मेहनत करने की जरूरत पड़ेगी। अब इसका मैं आपको एक तीन स्टेप की सिंपल स्ट्रेटेजी बताने वाला हूं, ध्यान से सुनिएगा और इसी स्ट्रेटेजी को हम अपने बैचेस में भी फॉलो करते हैं। किस प्रकार से, तो देखिए पहले स्ट्रेटेजी देखें और मैं आपको कुछ चीजें और भी बताता हूं। ये है भाई आपकी क्लासेस। याद रखिए कि मान लीजिए आप अभी से पढ़ना स्टार्ट करते हैं, ओके, डेली मैं मानता हूं कि आप थ्री आवर तो पढ़ेंगे ही। अब आप बैच भी समझिए और साथ में इस चीज को भी समझिए कि आपको डेली तैयार कैसे करना है। तो आइए पहले मैं आपको एक स्ट्रेटेजी बताऊं, तीन स्टेप की स्ट्रेटेजी, और आपको उसको थ्री आवर में फॉलो करना है। तीन स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। सबसे पहला, आपको इलेवेंथ क्लास की इलेवेंथ क्लास एनसीईआरटी ये रीड कर लेनी है और इसमें दो किताबें हैं, ध्यान दें यहां पर आपको दो बुक्स दिखाई देंगी। एक होगी जो भौतिक भूगोल की होगी अर्थात फिजिकल geography की होगी, और एक भारत के भूगोल की होगी। ओके, इसके अलावा आपको यहां एक और बुक प्रीफर करनी है, यह है टेंथ क्लास की एनसीईआरटी। अब आप कहेंगे टेंथ क्लास की एनसीईआरटी इलेवेंथ क्लास पढ़ने के बाद क्यों? क्योंकि इस क्लास की एनसीईआरटी में एक Environment का सेक्शन छुपा हुआ उपस्थित है, मतलब ये सेक्शन इसमें उपस्थित है, ये मानते हुए आप पर्यावरण के तौर पर इसे जरूर देखें। तो ये एक एनसीईआरटी आपको कवर करनी है। अब इसके बाद सुनिएगा ध्यान से, देखिए आपको यहां पर तीन प्रकार के करंट अफेयर रीड करने हैं। तीन प्रकार के करंट अफेयर का मतलब है, एक चीज तो यहां ध्यान दीजिए, मैप पर आधारित प्रश्नों के लिए आपको एरिया अर्थात प्लेसेस इन्हें पढ़ना है और इन्हें ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। इसके अलावा आपको ध्यान रखना है, जब भी आप रीड करें आपको Environment का करंट अफेयर किसी भी स्थान से जहां से आप रीड करें, आप न्यूज़पेपर देख रहे हो या करंट अफेयर के कोई कंपाइलेशंस पढ़ रहे हो, इनमें आपको Environment का करंट अफेयर अलग से देखना है और साथ ही इशू बेस्ड एनालिसिस देखने हैं। अब ये इशू बेस्ड एनालिसिस कहां से आएंगे? ये भाई आपको कुछ वेबसाइट से या फिर आपको ये जैसे पीआईबी हो गया, इस प्रकार की वेबसाइट से आपको मिलेंगे, और नहीं तो आपको अवेयर्ड फॉर्म में इनके बारे में सुनते रहना होगा। अब यहीं पर ना एक लूप होल आता है, हमें पता नहीं होता कि ये चीजें कहां होंगी या किस प्रकार से इन्हें मैनेज करना है। और इसी का बच्चे एक सोल्यूशन है कि आप इंस्टीट्यूशनल मैनर में पढ़ें, लेकिन ये निर्णय आपका होगा। लेकिन ये याद रखिए कि ये जो सेक्शन है इससे प्रश्न आते हैं, इशू बेस्ड प्रश्न दोहराए जाते हैं। मैं एकदम क्लियर कट आपको कहूं तो आप सभी को ये बात पता होगी कि UPSC करंट अफेयर से बहुत क्वेश्चन पूछता है। अब आप करंट अफेयर तैयार करने बैठेंगे तो हर महीने हर दिन का एक करंट अफेयर होगा, उसकी बुकलेट्स आप बनाएंगे और उसे याद करेंगे। पर इमेजिन करिए जब UPSC पूछने पर आता है तो UPSC जो प्रश्न, अगर मैं आपसे कहूं 2022-23 में, खासकर एक ईयर है, मुझे एग्जैक्टली नहीं पता, शायद 22 के एग्जामिनेशन की ये बात है कि UPSC ने जब प्रश्न करे करंट अफेयर से तो एक या दो ही प्रश्न ऐसे थे जो बीते एक साल के करंट अफेयर से बिलोंग करते थे, अदरवाइज वो पुराने करंट से बिलोंग करते हैं और उन्हें ही बच्चे कहा जाता है इशू बेस्ड क्वेश्चंस। तो इशू बेस्ड क्वेश्चंस आपको तभी बनेंगे जब आप थोड़ा इंस्टीट्यूशनली पढ़ने का प्रयास करें, अदरवाइज थोड़ा इन डेप्थ उतर कर चीजों को समझने का प्रयास करें। तो निर्णय आपका होगा, लेकिन हाँ it will take time, it will take effort, आपका थोड़ा समय लेगा, आपके थोड़ी ज्यादा मेहनत लेगी, आप स्वयं भी उस काम को कर पाएंगे। पर अगर आप चाह रहे हैं कि वो थोड़ा कम मेहनत पर हो तो देखिए ये सेक्शंस तो क्लियर हैं, मतलब मैप आप पढ़ सकते हैं, Environment का करंट अफेयर आप कहीं ना कहीं से इस चीज को भी मैनेज करेंगे। बट जो इशू बेस्ड प्रश्न आते हैं इनमें या तो आपको एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा टाइम देने की आवश्यकता है, अदरवाइज आपको एक्सपर्ट गाइडेंस की आवश्यकता है। और ये एक्सपर्ट अब यहां से आपको मैनेज करना है, ये दोनों रिसोर्सेस आपको क्रिस्टल क्लियर रखने हैं, यानी कि इन दो को तो आपको तैयार करना ही है। ये वाला जो सेक्शन होगा इसमें आपको जो है वो थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ेगा। डन। अब कुछ वेबसाइट मैंने पीएमएफ का एग्जांपल लिया, इसके अलावा बहुत सारी आपको ऐसी वेबसाइट्स मिल जाएंगी, आप थोड़ा सर्च करें तो आपको चीजें बेहतर मिलेंगी।
ब्रिटानिका से लेकर अदर सारी चीजें, ये सब अवेलेबल है, पर इट विल टेक टाइम, ये समय लेगा आपसे कि आप उन चीजों को ग्रैब करें। अदरवाइज आप फिर दूसरा रास्ता अपना सकते हैं विच इज क्वाइट स्मार्ट, थोड़ा सा स्मार्ट भी है और थोड़ा सा कन्वीनियंट भी है, थोड़ा सा आसान भी है। ये याद रखिए कि जिन बैचेस की मैं बात कर रहा हूं P to I, ये कहलाते हैं प्रीलिम्स से लेकर इंटरव्यू तक की तैयारी के हमारे बैचेस। इसमें क्या होगा तो ये भी समझ लें, ये थ्री आर की भाई लाइव क्लास देगा आपको, डेली लाइव क्लास होगी। और लाइव क्लास का मतलब इस प्रकार से नहीं जैसे आप यूट्यूब पर देख रहे हैं, ये इंटरेक्टिव क्लासेस होंगी। आप अपने चैट के माध्यम से, यानी कि जिसमें आप थोड़े कंफर्टेबल होते हैं यूट्यूब के कारण, इसके अलावा आप अपने ऑडियो, आप इवन अपना वीडियो ऑन कर कर डायरेक्टली क्लास में अपने टीचर से अपने डाउट्स को क्लियर कर पाएंगे डेली थ्री आर की लाइव क्लासेस से। ठीक है, अब आपकी क्लासेस चल रही हैं और आपके UPSC सिविल सर्विसेज के प्री का सिलेबस भी कंप्लीट हो रहा है, प्लस आपके मेंस का भी सिलेबस कंप्लीट हो रहा है। तो प्री और मेंस का सिलेबस पूरा कंप्लीट होगा। इसके साथ ही ये ध्यान दीजिए कि इस पूरी ही जर्नी के दौरान आपको जो है वो प्रोवाइड करा जाएगा जिसके कारण आपको हो रही थी समस्या अभी, और वो है करंट बेस्ड एनालिसिस, यानी कि वो चीजें जो करंट अफेयर से आती हैं बट करंट अफेयर काफी पुराना होता है, इसे कहते हैं करंट अफेयर प्रोग्राम। ध्यान दीजिए, ये जो करंट अफेयर का प्रोग्राम है, इस प्रोग्राम में आपको फोकस करना है इस बात पर कि भाई केवल आपको एक लेक्चर नहीं दिया जाएगा, आपको प्रोवाइड करा जाएगा वो सारा कंटेंट जो शायद पहले न्यूज में भी था, आज भी न्यूज में है, उसकी संभावना है। तो इस प्रकार से एक एक्सपर्ट पर्सन आपके बिहाफ में चार से पांच जो है पेपर्स को रीड करेगा और रीड करने के पश्चात आप तक जो है उस कंटेंट को पहुंचाया जाएगा। एक और चीज याद रखिए, इस पूरी ही जर्नी में आपको फ्री मेंटरशिप मिलेगी, एक डेडिकेटेड मेंटर आपके जो है आपको अलॉट होंगे, आपके संपर्क में वो रहेंगे और पूरी जर्नी में आपका असिस्टेंस देंगे कि आपको किस प्रकार से चीजों को अंडरस्टैंड करना है। डन। अर्थात करंट अफेयर का प्रोग्राम होगा, मेंटरशिप होगी, क्लासेस चलेंगी आपकी। लेकिन हमने जो आपको बैचेस के बारे में जानकारी दी है उसमें आपने नोटिस करा होगा कि एक एक्स्ट्रा वर्ड कहा गया है फी रिफंड का, विच इज ये टेक्निकली फ्री हो जाएंगे। ये कब फ्री होते हैं? जब आपका UPSC का प्री क्वालिफाई होता है। अर्थात प्री के क्वालिफाई होना आपके लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा भाई, अगर हम मनी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो। देखिए, आपका UPSC का प्री क्वालिफाई होगा ही, ये तब होगा संभव जब आप प्री के लिए स्पेशली तैयारी करते हैं, that is called as SIP का प्रोग्राम। और इस प्रोग्राम के माध्यम से देखिए, इस पूरे ही सेक्शन में आपको सारी चीजें पढ़ाई जाएंगी, यानी कि ये सारा कुछ आप पढ़ रहे हैं। इसके अलावा एसआईपी में अलग से आपको जो है वो कवर कराया जाएगा UPSC के उन टॉपिक्स को जो प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशंस के अकॉर्डिंगली ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इन टॉपिक्स को आप ज्यादा गहराई से पढ़ेंगे, ज्यादा बेहतर तरीके से पढ़ेंगे, ताकि आपकी ये चीजें जो है वो ठीक से तैयार हो जाएं। अब आप एसआईपी के बाद जाएंगे जब पेपर देने के लिए, तो आपके पेपर के क्लियर होने के चांसेस जो है वो बढ़ जाएंगे, प्रोबेबिलिटी जो है वो बढ़ जाएगी, आपका प्री क्वालिफाई होगा। सबसे पहली चीज बच्चे ये होगी कि आपकी फी आपको वापस कर दी जाएगी, ठीक है। सेकेंडली ये होगा कि आपका अगला प्रोग्राम स्टार्ट हो जाएगा, that is MRP programme. MRP का अर्थ है mains residential programme. StudyIQ आपको अपने प्रीमाइसेस में फिर दिल्ली बुलाएगा भाई, और यहां से फिर आपको वही चीज है जो आपने यहां पढ़ी है बट ऑफलाइन मैनर में, और साथ ही आंसर राइटिंग की विशेष प्रैक्टिस के साथ ये सारी चीजें आपको जो है वो पढ़ाई जाएंगी, समझाई जाएंगी। आपके वो मेंटर्स जिनसे आप अभी तक ऑनलाइन माध्यम से, वो टीचर जिनसे आप अभी तक ऑनलाइन माध्यम से जुड़े हुए थे, अब आप उनसे लाइव इंटरेक्ट करेंगे बेसिकली ऑफलाइन मैनर में, सिर्फ इसलिए कि आपका अब मेंस जो है वो क्लियर हो सके, अर्थात आप जो है अपना मेंस क्वालिफाई कर सकें। आपका मेंस क्वालिफाई होगा, आप इंटरव्यू के लिए जाएंगे और इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम का भी फायदा उठाएंगे। अर्थात आप मेंस क्वालिफाई करने के बाद जो इंटरव्यू फेस करते हैं, आपको उसके लिए भी अलग से किसी भी चीज की आवश्यकता नहीं होगी, आपको सब कुछ एक स्टॉप वन स्टेप सोल्यूशन मिलेगा, दैट इज द बैचेस. ठीक है, अब ये निर्णय आपका होगा कि भाई आप इसे इंस्टीट्यूशनली करना चाहते हैं या आप अलोनली करना चाहते हैं। लेकिन मैं आपको एक चीज क्लियर करना चाहूंगा कि UPSC की जर्नी में भले ही शायद असिस्टेंस आपको ऐसा लग सकता है कि आवश्यक ना हो, लेकिन आप सोच कर देखिए, आपको अलग से टेस्ट सीरीज की आवश्यकता होगी ही, आपको अलग से बुक्स खरीदनी होंगी ही। मतलब आप टेस्ट सीरीज भी खरीदेंगे और टेस्ट सीरीज स्पेसिफिकली आप प्री के लिए अलग खरीदेंगे और टेस्ट सीरीज आप मेंस के लिए अलग खरीदेंगे। ओके, ये मेंस के लिए होगा। अब आप टेस्ट सीरीज प्री के लिए भी खरीद रहे हैं, मेंस के लिए भी खरीद रहे हैं, फिर बुक्स भी बाय कर रहे हैं, और एंड ऑफ द डे आपका अन्य प्रकार का, जैसे आप जो है वो कई बार कुछ नोट्स में परेशान होंगे, कभी जो है वो आपको सप्लीमेंट्री सब्सटेंसेस चाहिए होंगे, कुछ ऐसी चीजें चाहिए होंगी जिनसे आप अपने नोट्स को एनरिच कर सकें। ये सारी चीजें चल रही होंगी पैरेलली। अब इस सब में अलग-अलग समय पर चीजों पे इन्वेस्ट करने के बजाय वन स्टेप आप एक बार ज्वाइन करते हैं तो याद रखिए कि आपको टेस्ट सीरीज प्री की भी प्रोवाइड करी जाएगी, टेस्ट सीरीज आपको मेंस की भी प्रोवाइड करी जाएगी और साथ ही आपको बुक्स प्रोवाइड करी जाएंगी। 18 किताबों का सेट आपको मिलेगा, अर्थात आपको कोई भी बुक फर्दर बाय करने की जरूरत नहीं है। साथ ही आपको क्रक्स ये भी प्रोवाइड करे जाएंगे और ये क्रक्स आपको जो है वो पीडीएफ के फॉर्म में हमेशा अवेलेबल होंगे। ये बुक्स आपको फिजिकल फॉर्म में प्रोवाइड करी जाएगी, आपके पते पर इसे कोरियर की सुविधा से पहुंचा दिया जाएगा। तो ये सारी ही चीजें आपके पास अवेलेबल रहेंगी। आप सोच कर देखिए ये कितना क्रांतिकारी तरीका होगा, कितना रिवॉल्यूशनरी मैनर होगा कि आप तक ये सारी चीजें डिलीवर हों। मैं उम्मीद करता हूं कि आप इन सारी चीजों को समझ चुके होंगे और साथ ही आप उस तरीके को भी समझ चुके हैं जिसके माध्यम से आप आपके geography और Environment के सेक्शन को और भी ज़्यादा मजबूत कर सकते हैं। अर्थात जो कन्वेंशनल पार्ट है आप इसे स्वयं तैयार करें। ये जो चीज़ें हैं आपको इसके लिए नेट का, यूट्यूब का सहारा लेना पड़ेगा, लेकिन इन चीज़ों में कहीं ना कहीं एक कसक हमेशा दिखाई देती है और इस कारण आपको लोग ऐसा कहते हुए भी दिखाई देंगे कि भाई geography और Environment के प्रश्नों को हल करना खासा टफ हो जाता है। तो इसका सोल्यूशन भी मैंने आपसे डिस्कस करा है। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो जरूर आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा होगा, जरूर इंपॉर्टेंट रहा होगा। इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा कि अगर आप इन बैचेस का पार्ट बन रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है, आपको यूज बेसिकली करना है एके लाइव कोड का। अब इस कोड की क्या भूमिका है ये भी याद रखिए। आप जब एके लाइव कोड यूज करते हैं तब के केस में StudyIQ का कोई भी कोर्स जिसे आप ज्वाइन करना चाहते हैं वो जो भी मेंशन्ड प्राइस होगा उसके मैक्सिमम डिस्काउंट के साथ सबसे मिनिमम प्राइस पर आपको देखने को मिलेगा। यानी कि मैक्सिमम डिस्काउंट चाहिए है, अर्थात आप चाहते हैं प्राइस मिनिमम हो, तो आपको विशेष तौर पर याद रखना है कि आपको यूज करना है भाई एके लाइव कोड का। इस कोड का यूज करते ही आपका जो कॉस्ट है वो एकदम कम हो जाएगा और आप आसानी से जो है उसे ज्वाइन कर पाएंगे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day, thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.